दोस्तों, suzlon energy की बात करें, स्टॉक के अंदर आज कोई खास तेजी देखने को नहीं मिली, लेकिन बाजार में तो काफ़ी ज़बरदस्त तेजी थी। तो इसके पीछे वजह यह है कि आज बड़े फंड हाउस ने यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग की है। अब आप कहोगे कि प्रॉफिट बुकिंग क्या होगी, ये तो स्टॉक तो अभी बहुत समय से इसी जगह पे, लेकिन जो बड़े फंड हाउस होते हैं वो काफ़ी बड़ी क्वांटिटी में खरीदारी करते हैं। जैसे कि आपको पता ही होगा, suzlon energy काफ़ी समय से वॉल्यूम के मामले में टॉप फाइव में बना हुआ है और वन या टू नंबर पे है। ऐसे में क्वांटिटी भारी उठाई जाती है। तो अगर किसी ने सेवन रुपीज़, एट रुपीज़ या नाइन रुपीज़ के आसपास भी खरीदारी की है तो उनको अगर एक रुपये का भी अप मूवमेंट देखने को मिलता है तो काफ़ी ज़बरदस्त प्रॉफिट हो जाता है। ऐसे में वो बड़े फंड हाउस प्रॉफिट बुकिंग करते हैं। स्पेशली जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट फंड है वो काफ़ी है जो सिर्फ penny stocks में इन्वेस्टमेंट करते हैं, जिसमें आप देख सकते हो suzlon energy है या फिर उनका जो इन्वेस्टमेंट I R F C में है, रिलायंस पावर में है, ऐसे penny stocks में उनका इन्वेस्टमेंट होता है और वहाँ पे थोड़ा सा तेज़ी आने के बाद वो प्रॉफिट बुकिंग करते हैं। और आज भी वही हुआ है, बड़े फंड हाउस की तरफ से बड़ी प्रॉफिट बुकिंग हुई है और इस वजह से स्टॉक ऊपर नहीं जा पाए। लेकिन डरने की कोई बात नहीं, सुजलॉन के लिए आगे का जो रास्ता है बहुत आसान हो चुका है, क्योंकि गवर्नमेंट ने मिशन ग्रीन हाइड्रोजन लॉन्च कर दिया है। आने वाले समय में इनको अब डिस्कॉम के ऊपर डिपेंड नहीं रहना पड़ेगा, यानी डिस्कॉम जिस तरह से इनको प्राइस देगी उसी के ऊपर इनको मानना पड़ेगा, वो बात अब नहीं होगी। तो आने वाले समय में विंड एनर्जी और सोलर एनर्जी के लिए एक गोल्डन पीरियड शुरू होने वाला है। तो क्या ऐसे में हमें सुजलॉन में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, आगे की क्या संभावना बाजार की, इन सारी बातों को समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। और तीन बड़ी अपडेट है जिनको हम एक एक करके डिस्कस करने वाले। सबसे पहले अगर बाजार की बात करें तो बीएसई सेंसेक्स फिर से sixty thousand seven hundred forty seven के स्तर पे आ चुका है, यानी सिक्सटी थाउजेंड का जो स्तर टूटा था वो फिर से इसने पा लिया है और बहुत अच्छी तेजी देखने को मिली, करीब 846 पॉइंट की तेजी, यानी 1.41% अप था हमारा बीएसई सेंसेक्स। और पिछले तीन ट्रेडिंग सेशन में जो 1500 पॉइंट की गिरावट हुई उसमें आधी रिकवरी हो चुकी है, वो काफ़ी बड़ी बात है। अब तेजी बनी इसके पीछे वजह थी कि जो ग्लोबल मार्केट में हमने ज़बरदस्त तेजी देखी, लगभग दो परसेंट के आसपास की तेजी, तो हमारे बाजार में भी हमने तेजी देखी है। और अच्छी बात यह रही कि आज एफआई ने जो बिकवाली की है वो काफ़ी कम है और खरीदारी भी अच्छी हुई है उनकी। सुजलॉन की बात करें, स्टॉक की शुरुआत टेन पॉइंट थ्री फाइव पर हुई, लो टेन पॉइंट टू जीरो का है और आप देख सकते हो कि कल की क्लोजिंग भी टेन पॉइंट टू जीरो पे थी, यानी फ्राइडे के दिन की, उसी तक आया है। स्टॉक में गिरावट नहीं देखने को मिली। दिन भर का हाई टेन पॉइंट फाइव फाइव का है और अंत में क्लोजिंग टेन पॉइंट टू फाइव पर ही, जहाँ पे पॉइंट फोर नाइन परसेंट की हमें तेजी देखने को मिली। वॉल्यूम थोड़ा सा आज कम था, पिछले एक महीने पहले इसका थर्टी करोड़ का वॉल्यूम था, एट करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले सिक्सटीन करोड़ का वॉल्यूम होता, फोर करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी और फ्राइडे को सिक्सटीन करोड़ का वॉल्यूम होता, फोर करोड़ की ही डिलीवरी उठाई गई थी। आज थर्टीन करोड़ का वॉल्यूम है, लेकिन फिर भी वॉल्यूम के मामले में नंबर तीन पे था suzlon energy का स्टॉक। अब यहाँ पे देख सकते हो कि पिछले कई ट्रेडिंग सेशन से एफआई बाजार में जम के बिकवाली करे थे, लेकिन आज उस पर थोड़ा सा ब्रेक लगा है। आप देख सकते हो कि छः जनवरी यानी फ्राइडे के दिन उन्होंने काफ़ी बड़ी बिकवाली की थी। उनकी खरीदारी मात्र three thousand eight hundred fifty five rupees की थी, लेकिन सामने उन्होंने सिक्स थाउजेंड सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ की बिकवाली कर दी। इस तरह से उनकी जो बिकवाली निकल कर आई थी वो two thousand nine hundred two crore rupees की थी और एक काफ़ी बड़ी अमाउंट थी पिछले कई ट्रेडिंग सेशन के बाद। लेकिन आज सीनेरियो चेंज हुआ। आज एफआई ने जम के खरीदारी किया पिछले कई ट्रेडिंग सेशन के बाद eight thousand six hundred forty three rupees का बड़ा इन्वेस्टमेंट किया है। सामने उन्होंने eight thousand eight hundred forty six crore rupees की बिकवाली की है। इस तरह से उनकी जो बिकवाली का अमाउंट है वो two hundred three crore rupees का निकल के आया। तो भले ही अभी फिलहाल ये आंकड़ा निगेटिव हो, लेकिन उसमें कमी आई है। और सबसे जो अच्छी बात है बाजार के लिए भी और हमारे लिए भी कि एफआई ने बाजार में आज बहुत अच्छी खरीदारी की है, तो जल्द ही ये आंकड़ा भी ग्रीन होता हुआ दिखाई देगा, डरने वाली बात नहीं है। अब suzlon energy की बात करें, स्टॉक इस लेवल पे काफ़ी समय से दिखाई दे रहा है हमें। आज भी इंट्राडे में 10.55 का हमने हाई देखा और अगर आप ऐसे देखें तो 26 दिसंबर से लगभग आपको प्राइस उसी के आसपास दिखाई देगी। 26 दिसंबर को भी हमने 10 की हाई देखी थी, आज भी हमने देखा तो 10.20 की हमारी लो बनी है। तो स्टॉक आपको काफ़ी समय से एक ही जगह पे ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। जब बाजार में गिरावट हुई उसके बाद में स्टॉक आप देखें तो 11 से लेकर 10 के आसपास ही है। 3 जनवरी को इसने 11 की एक बार हाई बनाई थी और उससे पहले 30 दिसंबर को भी हमने इसके 11 की हाई बनाई थी। तो काफ़ी समय से स्टॉक आपको यहीं पे दिखाई देगा। इससे पहले अगर देखें तो 12 दिसंबर को भी स्टॉक आपको 10.35 के आसपास दिखाई देगा, यानी वही प्राइस है पूरे महीने में। लेकिन ये एक तरह से देखा इसका कंसोलिडेशन मोड है और जल्द ही यहाँ पे एक नई तेजी की शुरुआत हो सकती है। अब यहाँ पे एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, जैसे कि सरकार ने अपना ग्रीन हाइड्रोजन मिशन तो लॉन्च कर दिया है, लेकिन इसमें बहुत सारी अभी सरकार को कोशिश करनी होगी, इसमें बहुत सारी अभी कमियाँ हैं, उनको पूरा करना होगा, तब जाके ये ग्रीन हाइड्रोजन मिशन कंप्लीट हो पाएगा। विजन बहुत बड़ा है। तो गवर्नमेंट ने अपना ग्रीन हाइड्रोजन मिशन लॉन्च कर दिया है और इसके लिए एक बहुत ही बड़ी अमाउंट भी पास कर ली है। और इस ग्रीन हाइड्रोजन मिशन के माध्यम से आने वाले समय सरकार नेट जीरो कार्बन पॉलिसी पे जाने चाहती है। तो आने वाले नेक्स्ट फाइव डिकेड्स में देखें तो सरकार चाहती है कि इस इंडिया की जो इकोनॉमी है उसको 20 से लेकर 30 ट्रिलियन तक पहुंचाना है। तो आप समझ सकते हो कि इस इकोनॉमी में पहुंचाने में बड़ा योगदान हमारे इस ग्रीन हाइड्रोजन मिशन का होगा। यानी सरकार चाहती है कि इंडिया में जो एनर्जी जनरेशन हो उसको विश्व में बेचा जाए ग्रीन हाइड्रोजन के रूप में। अब ग्रीन हाइड्रोजन की बात करें तो ये कोई नेचुरली फ्यूल नहीं है, इसको बनाया जाएगा। अब जैसे कि सोलर एनर्जी और विंड एनर्जी के माध्यम से पानी में से गुजारने के बाद इस ग्रीन हाइड्रोजन का निर्माण होगा और एक तरह से ये रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्स के माध्यम से होगा, इसलिए ये क्लीन एनर्जी होगी और इसको दूसरे देश है जो अब आजमाने को तैयार है। काफ़ी देश है जो इंडिया के साथ में ऑलरेडी बिजनेस कोलेब्रेशन कर रहे हैं और वो अपने देश में इस ग्रीन हाइड्रोजन को प्राप्त करना चाहते हैं। तो अब ग्रीन हाइड्रोजन मिशन को हमें कंप्लीट करना है तो इसके लिए ज़रूरी है कि सबसे पहले एक बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करना होगा और इलेक्ट्रिसिटी को आगे पहुंचाने के लिए एक वायर का नेटवर्क खड़ा करना पड़ेगा, ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन का नेटवर्क खड़ा करना पड़ेगा। यानी एनर्जी जो निर्माण होगी उसको वाया रोड या फिर समुद्र के मार्ग से पाइप के माध्यम से उसको गुजारना होगा, तब एक देश से हम दूसरे देश उसको पहुंचा पाएंगे। इसके लिए बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चर का काम करना होगा सरकार को।
सेकंड बात यह है कि हाइड्रोजन जो बनेगी, ग्रीन हाइड्रोजन, उसके लिए जरूरी है विंड एनर्जी और सोलर एनर्जी, जो रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्सेज है उनको मजबूत करना होगा, क्योंकि उनके माध्यम से ही ये बिजली बन पाएगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा उनको प्रमोट करना होगा, उनके लिए सरकार को और कोशिश करनी होगी, फेयर पॉलिसी लानी होगी। मुख्य बात यह है कि ज़्यादा पॉल्यूशन फैलाती है, जिसमें फर्टिलाइजर इंडस्ट्रीज है, plastic industries, steel industries, agriculture industries, ये जो इंडस्ट्रीज है जहाँ से पॉल्यूशन होता है, चाहे ऑयल रिफाइनरी हो, इनको धीरे धीरे जो डीजल और पेट्रोल जो पुराने जो वर्जन है उनकी जगह पे इस ग्रीन हाइड्रोजन के माध्यम से उनको ये ऊर्जा का इस्तेमाल करने के लिए उनको प्रेरित करना होगा, उनके लिए नए सेटअप लगाने होंगे, ये सारा करना होगा सरकार को, तभी ये पूरा जो सरकार का जो गोल है वो अचीव हो सकता है। अब यहाँ पे एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है। नॉर्वे के जो क्लाइमेट इन्वेस्टमेंट फंड है उसने यहाँ पे इंडिया में एक बड़ा इन्वेस्टमेंट करने की अनाउंसमेंट की है। करीब आप देख सकते हो 900 मिलियन इंडियन रुपीज़ यहाँ पे निवेश करने जा रहे हैं ग्रीन एनर्जी के सेक्टर में। तो विश्व के काफ़ी देश है जो इंडिया में इस समय इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो एक इन्वेस्टमेंट फंड काफ़ी बड़ा है जो इंडिया में निवेश करेंगे ग्रीन एनर्जी के सेक्टर में। तीसरी एक बड़ी अपडेट और निकल के आई, जैसे कि सरकार ने अपना गोल सेट किया आने वाले 2030 तक 500 गीगावाट की कैपेसिटी इंस्टॉल करनी है ग्रीन एनर्जी के माध्यम से, और इसके लिए ज़रूरी है सबसे पहले ग्रिड कनेक्टिविटी को मजबूत करना और स्टोरेज ऑप्शन बनाना, यानी चाहे विंड एनर्जी हो या सोलर एनर्जी, ऊर्जा का निर्माण तो हो जाता है लेकिन उसको स्टोर करना होता है। अगर स्टोर नहीं होगी तो फिर वो वेस्ट हो जाएगी या फिर नदी के डिस्कॉम को उनकी प्राइस में देनी पड़ती है। और इसके लिए सरकार को ज़रूरी है कि स्टोरेज की व्यवस्था की जाए ताकि जल्द से जल्द इस गोल को अचीव किया जा सके। इंडिया की अगर हम बात करें तो वर्ल्ड के अंदर तीसरी लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज की, जो नियरली 40% यहाँ पे ग्रीन एनर्जी के माध्यम से ऊर्जा का निर्माण हो रहा है। तो काफ़ी बड़ी है इसकी जो उपलब्धि है इंडिया की भी। और आप देख सकते हो कि आने वाले समय में हमारे जो पावर का जो शेयर है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा रिन्यूएबल एनर्जी का हिस्सा होने वाला है। जिस तरह से आगे काम हो रहा है, सरकार की तरफ से पीएलआई स्कीम भी दी जा रही है, इसके अलावा बहुत सारी और स्कीम दी जा रही है, और सरकार जिस तरह से प्रमोट करी है सेक्टर को, आने वाले समय डेफिनेटली इस गोल को अचीव किया जा सकता है। सरकार इसके अलावा लिथियम आयन स्टोरेज बैटरी का ऑप्शन भी तलाश रही है ताकि जो भी ऊर्जा का निर्माण हो, चाहे सोलर और विंड के माध्यम से उसको स्टोर किया जा सके, और सरकार इसके लिए कोशिश कर रही है। अब यहाँ पे जो आज गिरावट इसके पीछे वजह है बड़ी डील के माध्यम से बिकवाली। आप देख सकते हो सुबह नौ बजकर चौबीस मिनट पर टेन पॉइंट फाइव जीरो की प्राइस से थर्टी फोर लाख शेयरों की यहाँ पे खरीदारी हुई, लेकिन उसके बाद में नौ बजकर उनपचास मिनट पर टेन पॉइंट फोर जीरो की प्राइस से फोर्टीन लाख शेयरों की बिकवाली हुई। उसके बाद ग्यारह बजकर इकतीस मिनट पर टेन पॉइंट थ्री फाइव की प्राइस से फिफ्टीन लाख शेयरों की एक और बड़ी बिकवाली हुई। फिर बारह बजकर पच्चीस मिनट पर आप देख सकते हो टेन पॉइंट थ्री जीरो की प्राइस से twenty one lakh eighty thousand शेयरों की एक और बड़ी बिकवाली हुई। फिर दो बजकर चौपन मिनट पर टेन पॉइंट टू फाइव की प्राइस से twenty one lakh seventy two thousand शेयरों की एक बिकवाली हुई। तो फिर उसी समय दो बजकर चौपन मिनट पर टेन पॉइंट टू फाइव की प्राइस से ही 22 लाख शेयरों की एक और बड़ी बिकवाली हुई। उसके बाद तो ये आप समझ ही सकते हो कि आज खरीदारी बहुत कम हुई और बड़े फंड हाउस की तरफ के जम के प्रॉफिट बुकिंग हुई है और इसी वजह से आज हमें यहाँ पे गिरावट देखने को मिली है। लेकिन डरने की कोई बात नहीं, जिस तरह से यहाँ पे ग्रीन एनर्जी के सेक्टर में सरकार ने अपनी मंशा जाहिर कर दी है, ग्रीन हाइड्रोजन मिशन लॉन्च कर दिया है, आने वाले समय में जितने भी चाहे वो विंड एनर्जी के हो या सोलर एनर्जी के माध्यम के शेयर हो, वो सारे के सारे मल्टीबैगर बनेंगे और इस समय आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। नजरिया लॉन्ग टर्म का लेके चले, जल्दी हमारे सामने क्वार्टर थ्री का रिजल्ट भी होगा और रिजल्ट अगर पॉजिटिव होगा तो यहाँ पे एक शानदार तेजी की शुरुआत होगी। फिलहाल एक ट्रिगर का इंतजार कर रही है suzlon energy. लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइस एक बार ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.